नमस्कार दोस्तों मैं नंदिकेश कुमार इस नंदिकेश प्रोडक्शन का फॉंडर पेपर कॉम का भी फॉंडर मैं आपसे बात करना चाहता हूं पेपर का बिजनस किस प्रकार से किया जाता है पेपर में क्या पोसिलिबिल्टी है आगे बरने की और पेपर के धंदे में किस तरह से इनका आप सोर्स है मैं आज एक फैक्टरी में आया हुआ हूँ यह मेरा ही फैक्टरी है और यह मेरा तीसरा फैक्टरी है और तो मैं आज इस आउटलेट में आया हुआ हूँ इस आउटलेट की जो देखरे करते हैं वो है बरुंजी जिससे आप लोग को मिलाना चाहू यह बरुंजी देखिए यहां पर कोपी को बहुत अच्छे तरीके से बनाता है और इस यह बरुंजी आप बताएं कि कौन-कौन से मसीन का उप्योग करके कोपी तयार किया जाता है चलिए बरुंजी और आप हमको बताईए अपने साथ मिलके किस तरह से कौन-कौन से मसीन की जरूरत है आवसकता है जो कोपी बनाने में कारगर साबित होता है आए बरुंजी आए यह कौन सा मसीन है बरुंजी यह मसीन आप जो अभी देख रहे हैं यह कौन सा मसीन है बरुंजी बताएं अच्छा इसमें इसमें क्या क्या काम होता है यह मसीन देखिए आप लोग दो यह जो मसीन है यह कटिंग मसीन है और वरुन जी अभी इसका कटर साइद निकाल दिये हैं क्योंकि यह धार बनने के लिए जाएंगे तो इस मसीन का भी कटर निकला हुआ है और ये वरुन कटर निकाले हैं तो इस तो इसमें जो कोपी कितना से बना रहु है तीन महीन To is फैक्टरी में यह कम आप कितने दिन से के कि बावत अच्छाम मैंडिया यह बहुत अच्छा नुड़े नहीं है और बिना कुछ किये हुए आप कोपी तयार कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं इसके लिए मसीन क्या वे सकता होती है दोस्तों बिना मसीन का कारिगर भी काम नहीं कर पाएगा यह अठल सकती है तो यह तो हुआ कटर मसीन और आप इसके बाद यह कौन सा मसीन है आई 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 य यह कॉसा मसीन है यम कर इसमें क्सारे की इसमें उत्विपाद्स सब्सक्राइख योन इसमें क्या क्वाद ऊगता है तो बरुन जी बहुत यह अच्छे कारिगर है और इसकी कारिगरी की सहारना जब हम मार्केट में दुकंदार के पास जाते हैं तो इसकी कोपी की फिनिसिंग है ये देखिए फिनिसिंग कितना मस्ट फिनिसिंग बनाए हुए है ये देखिए फिनिसिंग तो इसकी कोपी की कारणामा इस छेत्र में सब ही बताते हैं कि कोपी आपका अच्छा बनके त्यार होता है यह देखिए जो कोपी बनके रेडी हुए है अच्छे फिनिसिंग के साथ रेडी हुए है और यह सब कोपी बरुंजी ने बना के त्यार किया हुआ है तो बरुन जी इसमें एक बात और है कि इसमें चुहा भी लगता है लगता है तो इसका क्या उपाय है कुछ उपाय नहीं है तो इससे आपको साधनी से रखना होगा इसमें चुहा से बचाने का कोई ऐसा दबाई नहीं है जो की चुहा नहीं लिए चुहा लगे गाई इसका द तो यह सब बिक जाता है इभी कोपी बनने का चार्ज भी लेते हैं कोपी बनने का बारुन्जी चार्ज भी लेते हैं और आपके साथ कोई है कि अकेले काम कर रहे हैं अकेले काम कर रहा है, यह भी बहुत अच्छी बात है दोस्तों, क्योंकि कोई भी हो, अपना धंदा खुद किया जाता है, और भरुन जी बेसिक रूप से ये काम करना है, भरुन जी क्या लगता है, यहां आपको काम ठीक ठाक मिल रहा है, ठीक ठाक है, भरुन जी को ये काम ब में पसंदारा है दोस्तों अगर आपको कोपी नॉट्बुक का बिजनस कर रहा है तो मेरा जो नम्मार है नम्मार कोई कॉल कीजिए हम आपका पूरा साहिता करेंगे दोस्तों बरुण जी आपको ट्रेंणिंग देखा बिसेष ट्रेनिंग बरुण जी कितने दिन में आप ट्रेन्ब करोगे एक कारिगर को, ड़स दिन मेहने में करेगा दोस्तों तो आपको जूट में कोई बोल रहा है कि दो दिन में आप ट्रेनिंग कर लो और आप कोपी बनाना सीख जाओगे कम से कम दो मेने लगेंगे आपको कोपी बनाने के लिए क्योंकि इसकी जो महीनी काम है न वो पन्ना उल्टाने का, experience का वो अलगी बात है तो next वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे कोपी बनाया जाता है और उसके बाद हम बताएंगे आपको किस तरह से कोपी को मर्द किया जाता है दोस्तो इसी के साथ हम और बरुन जी हम और बरुन जी मिलके बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं और जिनको भी काम करना हो तो मेरे नम्मर पे जरूर कॉल कीजिए नम्मर मेरा नौट कीजिए डवल डवल सेवन एट सेवन सेवन डवल जीरो येट ये मेरा नम्मर है और हम बात करेंगे और बरुन जी आपको ट्रेनिंग देगा और यहां का जो बिवस्ता है ना बहुत अच्छा बिवस्ता है दोस्तों दोस्तों धन्यबाद दोस्तों अगर आपको अच्छा लेगेगा लाइक भी करना और सुस्क्राइब भी करना अब मेरा नमर लेना और कॉल करना मैं पूरा हैलप आपका करूंगा धन्यबाद